हेलो प्यारे बच्चों मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सब का आपके अपने चानल त्यारी ओनलाइन में आज के इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं वॉक्षिट नमबर 20 बच्चों ये वॉक्षिट क्लास 7 का है आज का हमारा विसे है विज्यान विज्यान में हम पढ़ने वाले हैं पादपो में पोशन ये वॉक्षिट है 23 सितंबर 2021 का बच्चों हमने पिछले वॉक्षिट में पादपो में पोशन पढ़ा था जिसमें हमने ऐसे पादपो यानि ऐसे पादों के बारे में भी पढ़ा था जो मृत पोशी होते हैं यानि जो भी सरागला या मृत चीजें होती है उससे वो अपना भोजन प्राप्त करता है जिसमें हमने इस्ट के बारे में जाना था आप लोगोंने भी देखा होगा कि ब्रेड पे जो फफंदी यानि फंगस लग जाता है वो फफंदी या फंगस जो होता है वो ब्रेड को क्या करता है? खराब कर देता है और ऐसे जो पादप होते हैं वो नमी में पैदा होते हैं तो इसके बारे में हमने पिछले वॉक्षिट में पढ़ा चले देखते हैं आज क्या दिया गया है? यहां देखिए बच्चों सभी जीवों को खादे की आवश्यक्ता होती है जिसका उपियोग वे अपनी ब्रिधी एवं सरीर के रख रखाव के लिए तथा आवश्यक उर्जा प्राप्ती के लिए करते हैं बिलकुल सही बात है बच्चों सभी जीवों को खादे की आवश्यक्ता है जैसे हम मनुश्यों को भी खादे की आवश्यक्ता है हम भोजन लेते हैं जिससे हमें उर्जा मिलती है इस उर्जा का प्रियोग हम काम करने में करते हैं और भोजन से ही हमारा ग्रोथ भी होता है ठेक है बच्चों उसी प्रकार बेर पौधे भी भोजन ग्रहन करते हैं अब बेर पौधे भोजन कैसे ग्रहन करते हैं तो देखिए वह मिट्टी से लेते हैं पानी और नाइट्रोजन और जितने भी खनीज तत्तो होता है वो सभी वह रूट के माध्यम से इन सभी चीजों को ग्रहन करते हैं पौधे भोजन भी तेयार करते हैं अब वो अपना भोजन के से तेयार करते हैं तो ये आप सभी जानते हैं पौधे भोजन फोटो सिंथेसिस के माध्यम से तियार करते हैं जिसमें उन्हें आवश्यक्ता होती है सूरे की रोसनी की कारवन डायोकसाइड पानी और मिट्टी में पाया जाने वाला नाइट्रोजन इन सभी से वह क्या करता है अपना भोजन तियार करता है आगे कहा जा रहा है हरे पादप प्रकास संसलेशन प्रकरम द्वारा अपना खाद्य स्मे संसलेशित करते हैं इंगलिस में प्रकास संसलेशन को ही बच्चों कहा जाता है फोटो सिंथेसिस जिसमें पौधे अपना भोजन बनाते हैं भोजन बनाने में उन्हें किन-किन चीज नीज की आवश्यक्ता होती है ठीक है बच्चों, अब देखें, प्रकास संस्रेशन के लिए क्लोरोफिल कारवन डायोकसाइड जलेवं सुर्य का प्रकास अनिवार्य होता है, कार्बो हाईड्रेट जैसे जटिल रासाइनिक पदार्थ प्रकास संस्रेशन के उत्पादक है, यह आपको ध्यान रखना है, प्रकास संसलेशन का उत्पादक कौन है, तो कार्बो हाइडरेट जैसे जटिल रासाइनिक पदार्थ, प्रकास संसलेशन की प्रकरम में, क्लोरोफिल की सहायता से पत्तियों द्वारा, सौरे उरजा का संचयन किया जाता है, किसके द्वारा किया जाता है बच्चों तो हरे पत्तियों में पाया जाता है क्लोरोफिल और यही क्या करता है सुर्य के प्रकास को संचित करता है पौधे को भूजन बनाने में सहायता करता है प्रकास संसलेशन में उत्पादित ऑक्सिजन का उप्योग सभी जीवो द्वारा उनकी उत्तर जीविता के लिए किया जाता है हम सांस में लेते क्या है ऑक्सिजन और यह ऑक्सिजन कहां से आता है तो पेर पौधे देते हैं पेर पौधे लेते क्या हैं? तो बच्चों पेर पौधे कारवन डायोकसाइड लेते हैं और ऑक्सीजन हमें देते हैं और हम इस ऑक्सीजन को ग्रहन करते हैं और जीबित रहते हैं ठीक है बच्चों क्योंकि बिना सांस लिए हम जी नहीं सकते आगे कहा जा रहा है कबक अपना पोशन मृत एवं अप घटित जैपदार्थों से प्राप्त करते हैं कौन करता है तो कबक इसके बारे में पिछले वाक्सिट में भी हमने पढ़ा था वे मृत जीवी कहलाते हैं कबक क्या कहलाता है बच्चों मृत जीवी अमर बेल जैसे पाधा परजीवी है यहाँ आप इस इमेज को ध्यान से देखिए इस पेड के उपर पूरी तरह से अमर बेल का जो पौधा है वा लत्रा हुआ है अमर बेल ऐसा पौधा होता है कि वा किसी भी पेड के पूरे उपड़ी परत को धग देता है यहां यही कहा जा रहा है कि अमर बेल किस प्रकार का पौधा है अमर बेल जो है वा परजीबी है यानि दूसरे पौधे की मदद से वा अपना भोजन लेता है विपर पोशी पादप से अपना भोजन प्राप्त करता है जो बात मैंने अभी कहा कि वह जिस पौधे के उपर रहता है उसी पौधे से अपना भोजर प्राप्त करता है पौधा कह लीजिए या पेर कह लीजिए कुछ पादप एवं अन्ने सभी जीव अपने पोशन हे तू दूसरे जीवों पर निर्भर रहते हैं जैसे छत्रक अब बचों यहाँ इस इमेज में आप देख रहे होंगे ये क्या है छत्रक है और ये क्या है या एक मृत जीवी है या अपगटित या सरे गले पदार्थों से अपना भोजर लेता है तो इसे भी हम कहते हैं मृत जीवी छत्रक या आप कह सकते हैं मस्रूम मस्रूम भी मृत जीवी ही होता है और इसे हम बिशम पोसी भी कहते हैं ठीक है तो मुझे आसा है कि यहाँ तक आप अच्छे से समझ गए होंगे आगे इससे सम्बंधित प्रश्नों को देखते हैं पहला प्रस्ण हमारा है अमर बेल उदारन है तो बच्चों अभी हमने पढ़ा अमर बेल किसका उदारन है यहाँ देखिया अमर बेल जो है वह परजीवी पादप का उदारन है ठीक है तो यहाँ परजीवी लिख सकते हैं या परपोसी भी लिख सकते हैं क्योंकि वह अपना किसी और पौधे से प्राप्त करता है दूसरा प्रसन हमारा है बच्चों प्रकास संसलेशन के लिए क्या आवश्यक है तो हम सभी जानते हैं प्रकास संसलेशन के लिए आवश्यक होता है सुर्य का उडजा, जल, कारवन डायोकसाइड, क्लोरोफिल तो बच्चों ये सभी जो है वह प्रकास संसलेशन के लिए आवश्यक है तीसरा प्रसन हमारा है प्रकास संसलेशन में डैस उत्पादित होती है तो बच्चों प्रकास संसलेशन में आकसीजन उत्पादित होती है ठीक है आप यहाँ पे फिल करेंगे आकसीजन तो ये वॉक्सीट यहीं समाप्त होता है बच्चों वॉक्सीट आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, सेर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें मिलते हैं आप से अगले वॉक्सीट में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद